हेलो बच्चों, आज हम आपको कराने वाले हैं Book 2 के बहुत ही महत्वपूर्ण जो derivations हैं बच्चों। तो चलिए, अगर आप सभी बच्चे तैयार हैं आज की Class के लिए तो Book 2 all important derivations करा रहा हूं, जिससे आप boards के एग्जाम्स में 70 आउट ऑफ 70 स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की हमारी इस Class की बच्चों, class 12 physics Book 2 के बहुत ही इंपॉर्टेंट derivations के साथ में। तो Class स्टार्ट करने से पहले एक बार फिर से मैं आप सारे बच्चों से बोलना चाहता हूं कि अगर आप class 12th board exams की तैयारियां कर रहे हैं बच्चों, तो आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और Class में पहुंच चुके हैं तो जल्दी से इस Class को भी Like कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ। और आफ्टर Class, Class की PDF के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखिएगा। टेलीग्राम चैनल का नाम है Gopal Sir Physics, लिंक मिलेगा आपको इस Class के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अब परीक्षा के लिए जो दिन बचे हैं बच्चों, बिल्कुल अब तो गिनती के बचे हैं, आखिरी समय है, तो हमें ध्यान देना होगा कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस पर जो कि boards एग्जाम्स में हमेशा पूछे जाते हैं। तो आज मैं आप सभी बच्चों के लिए class 12 physics का जो पार्ट 2 है, Book 2 है, उसकी कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट डेराइवेशन, 5 मार्क्स के derivations हैं, वो लेकर आया हूं। ये सारे प्रश्न बच्चों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो अक्सर boards के एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो आज की Class में हम ये सारे के सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो आज की Class की शुरुआत मैं करूंगा प्रकाश की ऑप्टिक्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से। आप कोई भी हिंदी माध्यम boards के हो, याद रखिएगा, जितने भी हिंदी माध्यम boards हैं, जैसे UP, Bihar, MP, CG, Jharkhand, Rajasthan, optics से एक डेरिवेशन जरूर आता है। दो है हमारे पास ऑप्टिक्स में चैप्टर बच्चों, एक है रे ऑप्टिक्स मतलब किरण प्रकाश की, और दूसरा है बच्चों तरंग प्रकाश की वेव ऑप्टिक्स। तो ऑप्टिक्स में क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा यहां से derivations आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। एक तो आएगा ही रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स से। तो यहां के प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसा कि ये आज का हमारा पहला प्रश्न है बच्चों, किसी पतले लेंस के लिए लेंस सूत्र ज्ञात करना। पतला लेंस है उसके लिए लेंस सूत्र ज्ञात करना, फार्मूला है one upon F is equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two स्थापित करना। इसे पतले लेंस के लिए अपवर्तन सूत्र भी कहते हैं, ठीक है, या लेंस निर्माता का सूत्र भी हम कहते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए आज मैं आपको सबसे पहले यही निकाल कर दिखाता हूं बच्चों, किसी पतले लेंस के लिए अपवर्तन सूत्र की स्थापना करके। ओके, चलिए सबसे पहले यहां पर हम चलिए नेक्स्ट पेज में लेके चलता हूं मैं। सबसे पहले बच्चों हम डायग्राम की बात करते हैं। हमारा डायग्राम हम पहले बना लेते हैं, उसके बाद में इसमें हम एक पतला लेंस लेंगे, उत्तल लेंस होगा बच्चों, ठीक है, पतला लेंस लेंगे।
ये इस तरह से हम एक पतला लेंस लेंगे, ठीक है। ये एक उत्तल लेंस है, इस लेंस के सामने ये उत्तल लेंस, ठीक है, इस लेंस को नाम दे देना एल। लेंस जो है दो पृष्ठों से मिलकर बनेगा बच्चों, ये ए बी पहला पृष्ठ और सी डी दूसरा पृष्ठ, ठीक है। बहुत सारे बच्चे अक्सर पूछते हैं सर हमें थ्योरी कितनी लिखनी चाहिए, तो याद रखना बेटा, जब भी कोई डिराइवेशन करते हैं तो जो चीजें हम डायग्राम में बनाते हैं उसी को हमको थ्योरेटिकल लिखना भी होता है, थ्योरी के रूप में लिखना भी होता है। जैसे मैंने ये डायग्राम बनाया, हमारे पास क्या है, एक उत्तल लेंस है, तो यहीं से स्टार्ट करना। एक उत्तल लेंस है जो दो पृष्ठों से मिलकर बना हुआ है, ए बी और सी डी। इन पृष्ठों की वक्रता त्रिज्याएं, ये भी आप मान सकते हो, पहले पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या आर वन है, दूसरे पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या कितनी बच्चों, are to है, ये मान लेना। अब मुख्य अक्ष पर बिंदु आकार की वस्तु है हमारे पास, मुख्य अक्ष पर बिंदु आकार की वस्तु है बच्चों ओ। ओ से चलने वाली पहली प्रकाश किरण जब लेंस में जाती है तो उसका जो प्रतिबिंब है बच्चों हमको प्राप्त होता है I one, उसका प्रतिबिंब हमें प्राप्त होता है I one, ठीक है। ओ का प्रतिबिंब प्राप्त हुआ I one. I one जो है दूसरे पृष्ठ के लिए वस्तु का काम करती है। पहले पृष्ठ ए बी के द्वारा प्रतिबिंब प्राप्त हुआ बच्चों I one, I one जो है दूसरे पृष्ठ के लिए वस्तु का कार्य करती है बच्चों, जिसका अंतिम प्रतिबिंब हमें प्राप्त होता है आई, ठीक है। ये, ये है थ्योरी, इतनी ही चीजें लिखनी है। फिर से एक बार ध्यान से सुनना, आप सुन के भी लिख सकते हैं। उत्तल लेंस है एल, कितने पृष्ठों से मिलकर बना हुआ है, दो पृष्ठों ए बी और सी डी से मिलकर बना हुआ है। पहले पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या आर वन, दूसरे पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या are to, ठीक है। पहले पृष्ठ ए बी के द्वारा जो मुख्य अक्ष पर बिंदु आकार की वस्तु ओ है उसका प्रतिबिंब I one पर बनता है। तो पहले पृष्ठ ए बी के लिए वस्तु का कार्य कर रहा है ओ और प्रतिबिंब बन रहा है बच्चों कहां पर, I one पर। फिर उसके बाद में जो हमारे पास में दूसरा पृष्ठ है सी डी, उसके लिए वस्तु बन जाती है I one और I one का प्रतिबिंब सी डी के लिए बनता है बच्चों आई पर। यह है पूरी कहानी। अब यहां पर कुछ और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान से सुनिएगा। वस्तु की दूरी, इस लेंस से वस्तु की दूरी को आप u लीजिएगा, ये u, ठीक है। I1 जो इमेज है उसकी दूरी को बच्चों आप v ले सकते हैं, बिल्कुल ये दूरी आप v ले लेना, और I1 की दूरी आप ले लेना बच्चों V1, I1 की दूरी आप ले लेना बच्चों V1। इस तरह से आप ले सकते हैं, I1 की दूरी को ले सकते हैं बच्चों आप V1, ठीक है। तो ये चीज आप यहां पर याद रखिएगा। बात समझ में आई क्या? ठीक है। ये अब हम आगे स्टार्ट करेंगे फॉर्मूला निकालने का। तो फॉर्मूला निकालने का आप शुरुआत कर रहे हैं बच्चों, तो शुरुआत से पहले मैं बता देता हूं, यहां पर हम अपवर्तन सूत्र, गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन सूत्र का यूज करने वाले हैं। किसका यूज करेंगे बच्चों, हम यहां पर यूज करेंगे गोलीय गोलीय पृष्ठ पर जो अपवर्तन सूत्र होता है, गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन सूत्र, ये फार्मूला आपने पढ़ा होगा, आपको याद होना चाहिए। अपवर्तन सूत्र, गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन सूत्र होता है mu two minus mu one by R is equal to mu by V minus one upon U. ये हमारे पास फार्मूला होता है, ये गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन फार्मूला होता है। इस फार्मूले का हम यूज करेंगे। कौन सा फार्मूला यूज करना है हमें? हमें फार्मूला यूज करना है बच्चों mu two minus mu one upon R mu upon V minus one upon U. ठीक है, ये गोलीय पृष्ठ पर होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारी शुरुआत होगी बच्चों पहले पृष्ठ ए बी के लिए। ठीक है, पहले पृष्ठ ए बी के लिए हम शुरुआत करेंगे। ये पहले पृष्ठ ए बी के लिए, ए बी के लिए, ठीक है, अपवर्तन सूत्र, पहले पृष्ठ ए बी के लिए बच्चों अपवर्तन सूत्र से। अब अपवर्तन सूत्र है, पहले पृष्ठ ए बी के लिए मैं अपवर्तन सूत्र लगाऊंगा। ठीक है, इसके लिए बच्चों हम पहले पृष्ठ के लिए हम अपवर्तन सूत्र लगाएंगे। ये अपवर्तन सूत्र को थोड़ा सा यहां पर अपन एक काम करते हैं, ये म्यू माइनस वन वाला लेंगे। कौन सा वाला फार्मूला लेंगे बच्चों हम? म्यू माइनस वन। ठीक है, mu minus one upon R mu upon V minus one upon U, ये वाला फार्मूला अपन यूज कर लेते हैं बच्चों। तो पहले पृष्ठ ए बी के लिए जब हम अपवर्तन सूत्र लगाएंगे तो अपवर्तनांक म्यू के प्लेस में म्यू हो जाएगा बच्चों, म्यू माइनस वन आ जाएगा। वक्रता त्रिज्या आर के प्लेस में आर वन हो जाएगा और ये म्यू अपॉन वी के प्लेस में हम लिख लेंगे बच्चों we one. ठीक है, क्योंकि पहले पृष्ठ के लिए प्रतिबिंब कहां पर बन रहा है, I one पर, तो दूरी क्या हो जाएगी, वी के जगह we one हो जाएगा और वस्तु ओ है तो वस्तु की दूरी यू हो जाएगी। बात समझ में आई क्या? पहले पृष्ठ ए बी के लिए अपवर्तन सूत्र से mu minus one upon R के प्लेस में आर वन हो गया, ठीक है, म्यू अपॉन we one, ठीक है, वी के प्लेस में we one, क्योंकि पहले पृष्ठ ए बी के द्वारा ओ का प्रतिबिंब कहां पर बना था, I one पर, और I one की दूरी we one है। वस्तु की दूरी, वस्तु ओ है तो वस्तु की दूरी क्या रख दिए बच्चों, यू रख दिए। ये मेरा फर्स्ट इक्वेशन आ गया, मैं इसको समीकरण नंबर एक नाम दे दूंगा, बिल्कुल इक्वेशन नंबर वन। अब इसी तरह से हम दूसरे पृष्ठ के लिए कैलकुलेट करेंगे बच्चों। कौन से पृष्ठ के लिए देखते हैं अपन, दूसरे पृष्ठ सीडी के लिए, दूसरे पृष्ठ सीडी के लिए, ठीक है, के लिए कौन सा फार्मूला, अपवर्तन सूत्र। दूसरे पृष्ठ सीडी के लिए बच्चों अपवर्तन सूत्र से, तो दूसरे पृष्ठ सीडी के लिए जब हम अपवर्तन सूत्र का यूज करेंगे बच्चों तो क्या आ जाएगा हमारे पास, ध्यान से सुनिएगा। अब म्यू के प्लेस में हमने वन अपॉन म्यू रखना है, म्यू के प्लेस में वन अपॉन म्यू, रीजन मैं बताऊंगा, माइनस वन, आर के प्लेस में are to आ जाएगा बच्चों, फिर से म्यू के प्लेस में हमें वन अपॉन म्यू रखना है। अब दूसरे पृष्ठ द्वारा I one वस्तु है और आई इमेज है, तो इमेज की दूरी कितनी हो जाएगी बच्चों, वी हो जाएगी, और वस्तु की दूरी, ठीक है, वस्तु की दूरी हो जाएगी बच्चों यहां पर we one, ये वन अपॉन we one, ये हमारे पास हुआ।
ध्यान से सुनिए, बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसान है। जब पहले पृष्ठ के द्वारा प्रतिबिंब बनता है तो वस्तु ओ होती है, प्रतिबिंब हमें I1 पर प्राप्त होता है। तो प्रतिबिंब की दूरी मैंने I1 की दूरी V1 को रखा बच्चों और O की दूरी U रखा और पहले पृष्ठ के लिए वक्रता त्रिज्या R1 है, ये हमने मान लिया था। दूसरे पृष्ठ CD के लिए I1 वस्तु होता है, प्रतिबिंब I पर बनता है, इसलिए प्रतिबिंब I की दूरी V हुई और वस्तु की दूरी U के जगह में हमने V1 put किया और जो R2 है वो वक्रता त्रिज्या है। बात यह है सर कि आपने म्यू के स्थान पर वन अपॉन म्यू क्यों रखा, तो ये भी हम यहां पर रीजन बताएंगे बच्चों। हम क्या बताएंगे, देखो म्यू के स्थान पर, म्यू के स्थान पर वन अपॉन म्यू, ठीक है, लिए, क्योंकि दूसरे पृष्ठ के लिए प्रतिबिंब निर्माण, दूसरे पृष्ठ के लिए प्रतिबिंब निर्माण, क्योंकि दूसरे पृष्ठ के लिए बच्चों म्यू के स्थान पर क्या लिया हमने, वन अपॉन म्यू लिया, क्योंकि दूसरे पृष्ठ के लिए प्रतिबिंब निर्माण, ठीक है, दूसरे पृष्ठ के लिए प्रतिबिंब निर्माण, ठीक है, प्रतिबिंब निर्माण किरणों के, किरणों के लेंस से हवा में, लेंस से हवा में आने से हुआ, आने से हुआ। जब पहले पृष्ठ के द्वारा प्रतिबिंब का निर्माण होता है बच्चों तो प्रकाश किरणें कहां से आती है, हवा से कहां जा रही थी, लेंस में। और दूसरे बार स्थिति क्या हो गई बच्चों, पलट गई। दूसरे बार क्या हुआ, जो किरणें हैं वो लेंस से हवा में आती है, ठीक है, ये बात समझ में आ रही। पहले एयर से गई थी उस लेंस में, बाद में लेंस से आई कहां बच्चों, हवा में, इसलिए म्यू के स्थान पर हमने क्या रख दिया बेटा, वन अपॉन म्यू रख दिया, ठीक है, ये बिल्कुल आपको लिखना होगा। अब एक काम करना, यहां पर, यहां पर हम म्यू का गुना कर देंगे बच्चों। किसका गुना करने पर, म्यू का गुना कर देते हैं। म्यू का गुना करने पर दोनों पक्षों में म्यू का गुना कर देंगे, तो म्यू का गुना करेंगे तो ये फार्मूला कुछ ऐसा दिखाई देगा, म्यू म्यू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये वन में म्यू का गुना होगा, वन माइनस म्यू हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा हमारे पास are to. यहां पर भी म्यू म्यू कैंसिल हो जाएगा, वन अपॉन क्या हो जाएगा बच्चों, वी, और ये हो जाएगा हमारे पास म्यू अपॉन we one, ठीक है, ये हो जाएगा म्यू अपॉन we one, ये बन गया हमारे पास समीकरण दो। म्यू का गुना हुआ वन और वन, ये म्यू म्यू कैंसिल, वन में हुआ म्यू हो गया, नीचे are to है, ये mu mu cancel one upon V हो गया, म्यू अपॉन we one हो गया। अब देखो दोनों पृष्ठ आपस में जुड़े हुए हैं ए बी और सी डी, तो दो इक्वेशंस मिले, हम दोनों इक्वेशंस को भी आपस में क्या कर देंगे बच्चों, हम जोड़ देंगे। कैसे जोड़ेंगे ध्यान से देखिएगा किस तरह से हम जोड़ते हैं दोनों इक्वेशंस को।
समीकरण एक धन दो से, कहां से बच्चों, समीकरण एक धन दो से, समीकरण एक धन क्या करेंगे हम, समीकरण दो करेंगे, समीकरण एक धन दो से। तो समीकरण एक धन दो करने से देखो हमको मिलता क्या है, ध्यान से देखिएगा ना। समीकरण एक धन दो से ये मिला बच्चों हमें mu minus one upon R one plus one minus mu upon R two, और इसके इक्वल में दूसरे पक्ष में बच्चों राइट साइड में mu upon V one, mu upon V one minus one upon U plus हो गया हमारे पास में वन अपॉन वी, ठीक है, minus mu upon V one, ये हो गया। अब यहां पर बच्चों ध्यान दीजिएगा, ये mu upon V one, mu upon V one क्या हो जाएगा बच्चों, कैंसिल हो जाएगा। ये आपस में क्या हो जाएंगे बच्चों, कैंसिल हो जाएंगे। अब वहां से हम किसको कॉमन निकालेंगे, म्यू माइनस वन को हम क्या निकालेंगे बच्चों, हम कॉमन निकालेंगे, ठीक है। ये दोनों से यहां से माइनस बाहर निकलेगा तो म्यू माइनस वन हो जाएगा, बचेगा क्या हमारे पास, one upon R one minus हो जाएगा बच्चों वन अपॉन are to, ये हो जाएगा। और इधर क्या बच रहा है बच्चों, वन अपॉन वी माइनस बच रहा है वन अपॉन यू, ये इतना हो गया हमारे पास। अब इसको मैं नेक्स्ट पेज में लेके चलता हूं ना, यहां जगह कम है, ध्यान से, ठीक है। आ, ये मेरे पास जगह कम है, एक पेज और ले लेता हूं मैं। क्या आया हमारे पास, ध्यान से सुनिएगा। हाँ, इधर क्या आया था हमारे पास बच्चों, म्यू माइनस वन, ये हमारे पास आ गया है mu minus one, one upon R one minus one upon R two, ठीक है, ये आ गया। इधर आ गया है बच्चों one upon V minus one upon U, जोड़ने के बाद सबको जो कैंसिल होता है उसको कैंसिल कराने के बाद यहां पर यदि वस्तु की पोजीशन अनंत है मान के चलते हैं बच्चों, वस्तु कहां पर है, अनंत पर है। यदि वस्तु कहां पर है बच्चों, अनंत पर है। यदि वस्तु अनंत पर हो तो प्रतिबिंब कहां पर बनता है बच्चों, फोकस पर बनता है। प्रतिबिंब कहां पर बनता है बच्चों, वी जो है फोकस पर बनता है, ठीक है, ये हो गया ये। तो हमारा फार्मूला कैसे दिखाई देगा, mu minus one, one upon R one minus क्या हो जाएगा बच्चों, वन अपॉन are to, और ये वन अपॉन वी, वी के जगह में क्या आ जाएगा हमारे पास, एफ आ जाएगा बच्चों, और वन अपॉन यू, यू के जगह में आ जाएगा इन्फिनाइट। ये वन अपॉन इन्फिनाइट ये होता है बच्चों जीरो, ठीक है, अतः यहां पर क्या बचेगा हमारे पास, राइट साइड में वन अपॉन एफ, इधर लिख लेता हूं, ये म्यू माइनस क्या हो गया बच्चों, one, one upon R one minus one upon R two. ये फार्मूला होता है पतले लेंस के लिए अपवर्तन सूत्र या लेंस निर्माता का सूत्र। ये पतले लेंस के लिए अपवर्तन सूत्र या लेंस निर्माता का सूत्र, ये हमारे पास क्या होता है बच्चों, फार्मूला होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा एग्जाम्स में पूछे जाने वाला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होता है। याद रखना, मैंने पूरा तरीका लिखा, पहले पृष्ठ के लिए अपवर्तन सूत्र, दूसरे पृष्ठ के लिए अपवर्तन सूत्र, दोनों को जोड़ा आपस में, ठीक है, जो कैंसिल होता है कैंसिल कराया, ठीक है, आखिरी में ये लगाया कि वस्तु अनंत पर होती है, प्रतिबिंब फोकस पर बनता है, तो इस तरह से हमारे पास one upon F is equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. ऐसा प्रश्न बच्चों जो आपको बोर्ड के एग्जाम्स में जरूरी पांच अंक दिला सकता है, याद रखना, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। आज का हमारा दूसरा प्रश्न है बच्चों, प्रिज्म के पदार्थ के लिए अपवर्तनांक का सूत्र अल्पतम विचलन कोण और प्रिज्म के कोण को कोण के पदों में निगमित कीजिए, या n is equal to sine A plus delta M by two sine A by two का निगमन कीजिए, जहां n prism का अपवर्तनांक, a prism का कोण और डेल्टा m अल्पतम विचलन कोण है। आप n भी लिख सकते हैं, म्यू भी लिख सकते हैं। चलिए ये बनाते हैं। ये बनाने से पहले हमें डायग्राम बनाना होगा। चलिए डायग्राम बिल्कुल ध्यान से देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट डायग्राम बनता है। ये हमारे पास में प्रिज्म है, ये क्या हो गया बच्चों हमारे पास में प्रिज्म। थोड़ा बड़ा कर लूं, चलो ये हमारे पास प्रिज्म है बच्चों। इस प्रिज्म को हम नाम दे देते हैं एबीसी, एबीसी। ये हमारे पास क्या है बच्चों, प्रिज्म है, ठीक है। प्रिज्म को हम एबीसी नाम दे देते हैं। अब इस प्रिज्म में, इस प्रिज्म में आपको मालूम होगा, प्रिज्म को हम त्रिभुज एबीसी से देखा है, इसकी भुजाएं एबी और एसी ये अपवर्तक पृष्ठ होती है जहां पर प्रकाश के अपवर्तन की घटना होती है। एबी पर भी होती है और एसी पर भी। बीसी आधार होता है, कोण ए को प्रिज्म का कोण कहते हैं बच्चों। अब यहां पर हम एक प्रकाश किरण आपतित कराते हैं। ये प्रकाश किरण बच्चों आपतित किरण पी से क्यू की दिशा में, कौन सी दिशा में आपतित हुई, थोड़ा सा इस तरह से। ये प्रकाश किरण बच्चों पी क्यू, इस प्रकाश किरण को हम नाम क्या देते हैं बच्चों, पी क्यू। ये P से Q की दिशा में आपतित हुई। फिर ये Q से R की दिशा में अपवर्तित हुई। यहां से बच्चों Q से R की दिशा में क्या हो जाती है, अपवर्तित हो जाती है। और फाइनली R से S दिशा में क्या हो जाती है, निर्गत हो जाती है, ठीक है। आपतित किरण PQ, अपवर्तित किरण QR और निर्गत किरण RS। यहां पर हम अभिलंब खींचेंगे। क्या खींचेंगे बच्चों, हम अभिलंब खींचेंगे। अभिलंब, एक मिनट, यहां पर हम अभिलंब खींचेंगे बच्चों, ये इस तरह, ये हमारे पास अभिलंब होगा। ये इसको ऐसे करो, इसको ऐसे बढ़ा दो, ठीक है, ये ऐसे, ठीक है, ये हमारे पास अभिलंब होगा। अभिलंब को हम नाम देते हैं, क्या नाम दे देंगे बच्चों इसको? मैं नाम दे दूंगा ये एम ओ और ये एन ओ, ये हमारे पास अभिलंब होंगे, एम ओ और एन ओ, ठीक है। ये यहां पास आर था हमारे पास, ठीक है। अब देखो हमने पढ़ा है आपतित किरण को आगे बढ़ाने और निर्गत किरण को पीछे करने से जो कोण बनता है उसे विचलन कोण कहते हैं। ये यू होता है, ये टी होता है और इधर एस, ये विचलन कोण हमारे पास डेल्टा आ जाता है। यूटीएस क्या हो जाता है बच्चों? विचलन कोण डेल्टा हो जाता है। डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। बात समझ में आ रही है? त्रिभुज एबीसी एक प्रिज्म है, एबीएसी अपवर्तक पृष्ठ है बच्चों, ठीक है। एबीएसी क्या चीज है हमारे पास में? अपवर्तक पृष्ठ है, कोण ए प्रिज्म का कोण होता है। पीक्यू आपतित किरण, क्यूआर अपवर्तित किरण, आरएस निर्गत किरण है, एमओ एनओ अभिलंब है। आपतित किरण को आगे बढ़ाया, निर्गत किरण को पीछे किया, तो जो आपतित किरण निर्गत किरण के मध्य बना कोण बच्चों से विचलन कोण कहते हैं। यहां पास विचलन कोण, कौन सा हमारे पास विचलन कोण है बच्चों? यहां पास में यूटीएस, यहां पास विचलन कोण, विचलन कोण क्या है हमारे पास में? कोण यूटीएस विचलन कोण है, इसको डेल्टा से लिखते हैं। और इस प्रश्न की शुरुआत भी यहीं से होती है बच्चों। कौन सा त्रिभुज दिख रहा है? एक देखो यहां पास में त्रिभुज टी क्यू आर, ठीक है, त्रिभुज टी क्यू आर में कौन सा प्रमेय लगाना आप? बहिष्कोण प्रमेय, बहिष्कोण प्रमेय से त्रिभुज टी क्यू आर में बहिष्कोण प्रमेय से। तो बहिष्कोण प्रमेय अगर हम यूज करते हैं तो क्या हो जाएगा बच्चों? बहिष्कोण ये यूटीएस बहिष्कोण बनता है, जो विचलन कोण है वो बहिष्कोण बनता है। उसके बाद देखो ध्यान से देखना, ये एक एंगल जहां पर मैं क्रॉस लगा रहा हूं और ये दूसरा एंगल जहां पर मैं क्रॉस लगा रहा हूं, ये इसके अंतःकोण बनते हैं। और बहिष्कोण प्रमेय यही बोलता है कि बहिष्कोण जो होते हैं सुदूर अंतःकोणों के योगफल के बराबर होते हैं। तो अंतःकोण क्या बना बच्चों? एक कोण बना टी क्यू आर और दूसरा कोण बन रहा है बच्चों हमारे पास एंगल टी आर क्यू, ये दोनों बहिष्कोण बन रहे हैं। तो इनके मान हमको मालूम रहना चाहिए। तो देखो मान कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखिएगा ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखिएगा कैसे हम मान निकालते हैं। यहां पर, यहां पर हम किस तरह से मान निकालेंगे बच्चों, देखना बिल्कुल। ये आपतित किरण और अभिलंब के मध्य आपतन कोण हो जाएगा बच्चों आई, जिसे हम I one से रिप्रेजेंट करते हैं। और इधर निर्गत किरण और अभिलंब के बीच में निर्गत कोण हो जाएगा बच्चों, इसको हम आई टू से दिखाते हैं। किससे दिखाते हैं? आई टू से। ये वाला बच्चों अपवर्तित किरण और अभिलंब के मध्य अपवर्तन कोण हो जाएगा, यहां भी अपवर्तित किरण अभिलंब के मध्य अपवर्तन कोण हो जाएगा। तो ये पूरा कोण I one है यहां से यहां तक, तो शीर्षाभिमुख कोण आपस में क्या होते हैं बच्चों? बराबर होते हैं। तो इधर भी ये पूरा कोण I one होना चाहिए, मगर आधा कोण क्या है बच्चों? आर वन है। ये पूरा कोण I one होगा, आधा कोण आर वन है, तो ये बचा हुआ कोण ये I one minus R one हो जाएगा। वैसे इधर आई टू है, ये आधा कोण are to है बच्चों, तो ये बचा हुआ कोण यहां पर क्या हो जाएगा? ये I two minus R two हो जाएगा। हमारे पास इन दोनों कोणों का मान मिल गया यूटीएस में। क्या क्या मिला बच्चों? यूटीएस तो विचलन कोण है डेल्टा, टीक्यूआर ये मिला बच्चों हमको I one minus R one, I one minus क्या मिल गया बच्चों? आर वन, धन टी आर क्यू ये मिल गया बच्चों हमें I two minus R two, ये हमें आई टू माइनस क्या मिल गया बच्चों? Are to मिल गया। ठीक है, पूरा प्रोसेस याद रखो कि क्या क्या कर रहे हैं हम। तो एक तरफ टी क्यू आर और एक तरफ टी आर क्यू बच्चों, delta is equal to I one minus R one और आई टू माइनस क्या मिल गया हमको? Are to, ये हमको मिल गया। आगे देखते हैं, इसके बाद देखिए, इसके बाद बोलता है चूंकि अल्पतम विचलन की स्थिति में या न्यूनतम विचलन की स्थिति में, जो भी आपको लिखना है आप लिख सकते हैं, चूंकि न्यूनतम, चूंकि न्यूनतम विचलन, ठीक है, न्यूनतम विचलन की स्थिति में, न्यूनतम विचलन की स्थिति में, ठीक है, न्यूनतम विचलन की स्थिति में क्या होता है? आपतन कोण बच्चों I one बराबर होता है आई टू बराबर हो जाता है बच्चों आई, तथा अपवर्तन कोण आर वन बराबर होता है are to बराबर होता है आर। ठीक है, अतः डेल्टा एम न्यूनतम विचलन की स्थिति के कारण मैंने डेल्टा को डेल्टा एम लिख लिया, बराबर हो जाएगा बच्चों I one minus R one है तो ये आई माइनस क्या हो जाएगा? आर हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा I two minus R two है तो आई माइनस क्या हो जाएगा? आर। ये delta M two I, I और आई टू आई, आर और are to are, ये मेरे पास समीकरण नंबर एक मिल गया। ये हमेशा याद रखना, यहां से हम शुरुआत करेंगे, यहां से हम शुरुआत करेंगे। हमें निकालना क्या है बच्चों? हमें अपवर्तनांक निकालना है। अपवर्तनांक क्या होता है? अब देखो ये मैंने शुरुआत तो बता दिया, अब पहुंचना कहां है वो भी तो हमें याद होना ही चाहिए। हमें पहुंचना कहां है बच्चों? हमें पहुंचना कहां है? हमें अपवर्तनांक चाहिए। क्या चाहिए बच्चों? हमें अपवर्तनांक। अपवर्तनांक कहां से निकलता है? स्नेल के नियम से। तो फाइनली हमें स्नेल के नियम को याद रखना होगा। स्नेल के नियम से क्या होता है हमारे पास में, म्यू इज इक्वल टू क्या आ जाता है बच्चों हमारे पास में, साइन आई अपॉन क्या आ जाता है, sine R. Mu is equal to sine I upon क्या आ जाता है बच्चों, साइन आर. तो स्नेल के नियम में हमें क्या चाहिए, हमें आई की वैल्यू चाहिए और आर की। आपतन कोण अगर अपवर्तन कोण हमें मालूम है तो हम स्नेल का नियम लगा सकते हैं। तो स्नेल के नियम की ओर ही चल रहे हैं, हमको आई और आर का मान निकालना है। तो देखो कैसे निकालते हैं। यहां तक तो पहुंच गए, delta M is equal to two I minus two R. अब हमारा मेन यहां पर टारगेट है बच्चों आई व आर का मान निकालना। तो बिल्कुल आसान है, अब ध्यान से देखना। इसके बाद इसके बाद बच्चों यहां पर हम एक त्रिभुज लेंगे। कौन सा त्रिभुज, त्रिभुज क्यू ओ आर में। त्रिभुज क्यू ओ आर दिख रहा है, ये क्यू ओ आर, तीनों कोणों का योग कितना होता है त्रिभुज का, 180 अंश होता है। तो यहां पास बच्चों तीन कोण R one plus R two plus कोण क्यू ओ आर, डायग्राम में आपको दिख रहा होगा, इनका योग 180 डिग्री होगा। ये R one plus R two plus कोण क्यू ओ आर, ये कोण क्यू ओ आर है। यहां से काम करना बच्चों, आप कोण क्यू ओ आर का मान निकाल लेना, तो ये हो जाएगा हमारे पास में 180 माइनस हो जाएगा बच्चों R one plus R two को उधर पक्षांतर कर देना, ये आ जाएगा त्रिभुज क्यू ओ आर में। और जैसे ही आप त्रिभुज क्यू ओ आर निकालोगे, ऊपर से देखना एक चतुर्भुज दिखाई देगा ए क्यू ओ आर। तो आप एक चतुर्भुज ले लेना बच्चों, यहां पर चतुर्भुज ए क्यू ओ आर में, कहां पास में बच्चों, चतुर्भुज ए क्यू ओ आर में। तो इस चतुर्भुज में चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 अंश होगा। सबसे ऊपर वाला कोण कोण ए, ये कोण ए, फिर इधर बच्चों कोण क्यू अभिलंब पर बना, नीचे वाला कोण कोण क्यू ओ आर, और साथ में एक कोण है हमारे पास में आर, और इन सबका योग 360। ये चारों कोणों का योग कितना हो गया बच्चों, 360 डिग्री हो गया, 360 डिग्री हो गया हमारे पास। अब ध्यान से ना, यहां पर बिल्कुल ध्यानपूर्वक, कोण ए प्लस ए, ए का मान तो अभी रहने दो, प्रिज्म का कोण होता है ये, ए तो ए ही रहेगा। कोण क्यू अभिलंब पर बना है 90 डिग्री हो जाएगा। कोण क्यू ओ आर मैंने निकाला हुआ है 180 minus R one plus R two. कोण आर ये भी कहां पर बनता है बच्चों, अभिलंब पर, ये भी 90 डिग्री हो जाएगा, बराबर आ जाएगा हमारे पास 360 डिग्री। अब इधर ध्यान से देखेंगे 90, 180, 90, 360, उधर भी 360 कैंसल, फाइनली यहां पर बचता है बच्चों A plus A plus sorry A minus, क्या बचता है हमारे पास, A minus R one plus R two, ये बचता है, बराबर हो जाता है जीरो, ठीक है। और ए इज इक्वल टू बच्चों हमारे पास क्या बचता है, R one plus R two. A is equal to क्या बच जाता है बच्चों हमारे पास पक्षांतर करने पर R one plus R two, ये हो गया, ठीक है। ये त्रिभुज लेना, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, चतुर्भुज लेना, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360, यहां पर 360 360 कैंसिल हो जाता है, बचा क्या बच्चों हमारे पास A is equal to R one R two.
चूंकि मैंने बताया न्यूनतम विचलन की स्थिति में हम R1 बराबर R2 बराबर क्या रखते हैं बच्चों, R1 बराबर R2 बराबर R, इसलिए A is equal to बच्चों क्या आ जाएगा हमारे पास, R plus R आ जाएगा। A is equal to R plus R कितना हो जाएगा बच्चों, टू आर हो जाएगा। Then R is equal to बच्चों A by two, R is equal to क्या हो जाएगा बच्चों हमारे पास, ए बाई टू हो जाएगा। आर की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों हमारे पास, ए बाई टू आ गई, ठीक है। आर का मान कितना आ गया बच्चों हमारे पास में, ए बाई टू आ गया, इसको याद रखना। अब आर का मान मिल गया तो आई भी निकाल सकते हैं। आर का मान समीकरण एक में रख दो, आर का मान कहां रख दो बच्चों, समीकरण एक में, एक में रखने पर देखो क्या आ जाएगा, delta M is equal to two I minus two R, R के जगह में ए बाई टू। यहां से क्या हो जाएगा फिर से हमारे पास बच्चों टू टू कैंसिल हो जाएगा, ये टू ये टू से क्या हो जाएगा बच्चों कैंसिल हो जाएगा, और फाइनली हमारे पास में बच क्या रहा है, delta M is equal to two I minus A, ठीक है। तो डेल्टा एम माइनस ए इधर आ गया, प्लस ए हो गया बच्चों, टू आई आ गया। Then I is equal to delta M plus A by two, ये हमारे पास आई का मान आ गया। तो मैंने दोनों मान निकाल लिया, आर का मान ए बाई टू और आई का मान बच्चों delta M plus A by two. अब ये दोनों मान हम कहां लगाएंगे बच्चों, स्नेल के नियम में। चलिए देखते हैं। Mu is equal to sine I, sine I A plus delta M divided by two, sine R sine A by two. ये आ गया हमारे पास अपवर्तनांक का फार्मूला। हाँ जी, आप एन भी लिख सकते हो, चाहे तो आप इसको लिखना बच्चों N sine A plus delta M by two, sine A plus क्या हो जाएगा delta M by two divided by क्या आ जाएगा बच्चों हमारे पास साइन ए बाई टू। आप इस तरह से आप इसको बिल्कुल निकाल सकते हैं, ठीक है, इस तरह से आप बिल्कुल इसको निकाल सकते हैं। तो ये है एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो फाइव मार्क्स में अक्सर आप लोगों को ये क्वेश्चन जो है बच्चों अक्सर पूछा जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी बहुत बढ़िया से आप प्रैक्टिस करके रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं आज के हमारे, खगोलीय दूरदर्शी का किरण आरेख बनाइए। जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बन रहा हो, दूरदर्शी में अभिदृश्यक लेंस के द्वारा को बड़ा क्यों लिया जाता है? खगोलीय दूरदर्शी द्वारा अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी बनने का किरण आरेख बनाइए, आवर्धन क्षमता का सूत्र निकालिए। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं बच्चों खगोलीय दूरदर्शी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम्स में आ चुका है। तो चलिए हम खगोलीय दूरदर्शी बनाएंगे, ठीक है। ध्यान से देखिएगा कैसे बनाते हैं। सबसे पहले तो बच्चों एक बार फिर से अपन डायग्राम बनाते हैं। क्या बनाएंगे बच्चों, हम डायग्राम बनाएंगे, ठीक है, ध्यान से देखिएगा।
ये हमारे पास में लेंस, कौन सा लेंस है बच्चों? ये उत्तल लेंस है। कैसा लेंस है ये हमारे पास में? उत्तल लेंस है। ये हमारे पास में उत्तल लेंस है। ये उत्तल लेंस है। वस्तु, इसको एल वन नाम देता हूं, वस्तु, वस्तु की ओर होता है बच्चों, इसलिए इसको हिंदी में बोलते हैं हम अभिदृश्यक। क्या कहते हैं बच्चों हिंदी में? इसका नाम होता है अभिदृश्यक लेंस या ऑब्जेक्ट लेंस। क्या बोलते हैं बच्चों हम? ऑब्जेक्ट लेंस कहते हैं ये, ठीक है, ऑब्जेक्ट लेंस कहते हैं, अभिदृश्यक लेंस कहते हैं, वस्तु की ओर होता है। अब ये क्या है बच्चों? ये है खगोलीय दूरदर्शी। खगोलीय दूरदर्शी की सहायता से हम आकाश में स्थित वस्तुओं को देखते हैं, आसमान में स्थित वस्तुओं को देखते हैं। मतलब यह है कि वस्तुएं जो है वो हमसे बहुत दूर होगी। वस्तुएं जो है बच्चों वो हमसे क्या होगी? बहुत ज्यादा दूर होगी। अब वस्तुएं दूर है तो जो प्रकाश की किरणें आएगी बच्चों, वो प्रकाश की किरणें कैसे आएगी बच्चों? वो पैरेलल आएगी, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से ये प्रकाश किरणें जो आएगी वो समांतर आएगी। ये कुछ इस तरह से प्रकाश किरणें कैसे आएगी बच्चों? पैरेलल आएगी, समांतर आएगी। और समांतर आएगी ये प्रकाश की किरणें तो जो प्रतिबिंब बनेगा बच्चों, ये देखो कुछ इस तरह से ये प्रतिबिंब बनेगा हमारे पास में, वो कहां पर बनेगा? आप याद रखना, जब वस्तु अनंत पर होती है, यहां पर ध्यान दीजिएगा, एक बात बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान से सुनिए मेरी बात बच्चों। जो आपका ऑब्जेक्ट होगा ना, ये जो आपका ऑब्जेक्ट है बच्चों ए बी, ये कहां पर है बच्चों? ये अनंत पर है, आसमान में है, मतलब कहां पर है? अनंत पर। प्रतिबिंब कहां पर बनेगा बच्चों? फोकस पर बनेगा। प्रतिबिंब कहां पर बनेगा बच्चों? फोकस पर। तो यहां पर मैं वस्तु का उल्टा और आवर्धित, अगर ए बी वस्तु है बच्चों तो ये प्रतिबिंब जो है ए डैश बी डैश बनाता हूं। क्या बनाऊंगा बच्चों? ए डैश बी डैश प्रतिबिंब बनाऊंगा। मुझे इस प्रतिबिंब का और बड़ा और आवर्धित, ठीक है, इसका और बड़ा और आवर्धित प्रतिबिंब चाहिए बच्चों, ठीक है। तो और बड़े और आवर्धित प्रतिबिंब के लिए अपन एक काम करते हैं, ध्यान से देखिएगा, हम इसके सामने आई लेंस रखेंगे। हम इसके सामने क्या रखते हैं बच्चों? हम आई लेंस रखते हैं, ये इस तरह से इसके सामने अपन आई लेंस रखेंगे। ये बच्चों हमारे पास में आई लेंस इसके ठीक सामने रख दिया। ये आई लेंस रख दिए। आई लेंस को कैसे रखते हैं, ये दूसरा लेंस है ना हमारे पास, ये आई लेंस है बच्चों, ये इसका नाम है एल टू, ये आंखों की ओर होता है इसलिए इसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इसको हम बोलते हैं नेत्रिका लेंस कहते हैं। कौन सा लेंस कहते हैं बच्चों, नेत्रिका लेंस कहते हैं हम, आई लेंस कहते हैं। ये हमारे पास आई लेंस हो जाता है, नेत्रिका लेंस। और ये नेत्रिका लेंस को ऐसे हम एडजस्ट करते हैं कि ये ए डैश बी डैश के, ठीक है, ए डैश बी डैश जो है इस नेत्रिका लेंस के प्रकाशिक केंद्र और फोकस एफ ई के बीच में हो। फोकस कहां पर हो बच्चों, एफ ई के बीच में हो। ये A dash B dash F E और ई के बीच में है। अब क्या होगा, यहां से चलने वाली प्रकाश की किरणें, एक प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर जाएगी, वो इस तरह से लेंस से अपवर्तन के पश्चात चली जाएगी। दूसरे प्रकाश किरण प्रकाशिक केंद्र से होकर, होकर जाएगी, वो भी इस तरह से चली जाएगी। ये दोनों एक दूसरे के समांतर जा रहा है बच्चों। इधर हम अपनी आंख लगाएंगे, आई लगाएंगे, और इन किरणों को हम पीछे खींचेंगे। इनको क्या करेंगे बच्चों, हम पीछे की ओर खींचेंगे। तो जब हम इन किरणों को पीछे की ओर खींचेंगे इस तरह से, तो हमें वस्तु का बड़ा और आवर्धित प्रतिबिंब, वस्तु का बड़ा और आवर्धित प्रतिबिंब ये बच्चों pyq मिलेगा। बड़ा और आवर्धित प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा बच्चों, pyq प्राप्त होगा। ये इस तरह से। अब वस्तु, अब क्या है, अब आकाश में क्या रहते हैं, पिंड है, तारे हैं, ये उल्टे बने सीधे बने, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, इस तरह से हमें प्राप्त होगा। तो ये जो प्रतिबिंब बनना, बनने का जो ये नामांकित रेखा चित्र है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बोर्ड में बच्चों केवल डायग्राम पूछा जाता है, ठीक है, सिंपल है। वस्तु अनंत पर थी, प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आई, प्रतिबिंब ए डैश बी डैश ये फोकस पर बना। यहां पर मैं आपको दूरियां भी बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, दूरियां मैं यहां पर आपको दूरियां भी निकाल के दिखा रहा हूं कि कैसे दूरियां बनी है बच्चों, कैसे बना है ये ए डैश बी डैश फोकस पर, यहां से पहला लेंस अभिदृश्यक लेंस के फोकस पर है, इसलिए इसको एफओ कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों हम, एफओ कहते हैं। और ए डैश बी डैश ये वस्तु का कार्य कर रहा है नेत्रिका लेंस के लिए, इसलिए ये दूरी होती है बच्चों यूई। नेत्रिका लेंस से वस्तु की दूरी क्या हो जाती है बच्चों, यूई। ये आप याद रखना, ठीक है, इस तरह से आप याद रखना। अब हमें निकालना क्या है यहां पर, हमें आवर्धन क्षमता चाहिए बच्चों। हमें क्या निकालना है यहां पर, आवर्धन क्षमता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आवर्धन क्षमता ज्ञात करना। कैसे हम आवर्धन क्षमता निकालेंगे, ध्यान से देखिएगा। ये मेरे पास फार्मूला है आवर्धन क्षमता के लिए। आवर्धन क्षमता, आवर्धन क्षमता ये होता है अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण बटा, ठीक है, वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण, वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण, वस्तु निर्मित दर्शन कोण, ठीक है। आवर्धन क्षमता को हम एम से दिखाते हैं बच्चों, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण को हम बीटा से और वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण को अल्फा से। यहां पर लिखना, चूंकि अल्फा और बीटा के मान कम होते हैं इसलिए हम बीटा के जगह में हम टेन बीटा ले लेते हैं और अल्फा के प्लेस में हम टेन अल्फा ले लेते हैं और इसको समीकरण नंबर एक नाम देते हैं। आपको थोड़ा सा लिखना पड़ेगा, क्या लिखेंगे आप कि अल्फा और बीटा के मान बहुत ही कम होते हैं इसलिए बीटा के जगह में हम टेन बीटा ले लेते हैं और अल्फा के जगह में हम टेन अल्फा ले लेते हैं। अब बोलोगे सर अल्फा और बीटा कहां आएगा, तो देखो सबसे पहले अल्फा वस्तु द्वारा निर्मित दर्शन कोण, तो वस्तु इधर है तो ये दर्शन कोण यहां कहीं बनेगा बच्चों, ये अल्फा बनना था मगर इधर तो इमेज नहीं बन रहा है, तो शीर्षाभिमुख कोण हम अल्फा को इधर ले लेंगे, ये हमारे पास अल्फा आ जाएगा। शीर्षाभिमुख कोण इधर अल्फा तो इधर भी अल्फा, वर्टिकली अपोजिट एंगल बोलते हैं। दूसरा है अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण, तो अंतिम प्रतिबिंब PQ पर बन रहा है तो ये हमारे पास हाँ, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा निर्मित दर्शन कोण क्या बन जाएगा बच्चों, बीटा बन जाएगा। अब समीकरण एक में m is equal to tan beta upon tan alpha, हम इन दोनों की वैल्यूज निकालते हैं। चलिए देखिएगा कैसे निकालते हैं। सबसे पहले हम यहां निकालेंगे बच्चों टेन अल्फा। टेन अल्फा लंब बटा आधार, लंब में ए डैश बी डैश, देखो यहां पर ये त्रिभुज देखो, इसको आप ओ नाम दे देना, ठीक है। त्रिभुज A dash O B dash में A dash B dash upon O B dash कहां निकला, यहां साइड में लिख देता हूं, त्रिभुज A dash O B dash में, A dash O B dash में ये निकला हमारे पास, ठीक है। वैसे ही हम त्रिभुज बच्चों, कौन सा त्रिभुज, ठीक है, त्रिभुज PQE, त्रिभुज PQE, ठीक है, ये समरूप है किसके बच्चों, त्रिभुज A dash B dash E, A dash B dash E. तो हम इन दोनों त्रिभुजों में देखते हैं, मैं निकाल सकते हैं, क्या निकालेंगे बच्चों हम, टेन बीटा, ठीक है, टेन बीटा, टेन बीटा लंब क्या दिखाई दे रहा है PQ, आधार क्या दिखाई दे रहा है QE। या फिर हम टेन बीटा को बच्चों समरूप त्रिभुज बताया मैंने PQE और A dash B dash E, तो मैं PQ के जगह में ए डैश बी डैश और QE के जगह में बी डैश ई भी रख सकता हूं, मतलब वही है, ठीक है। ये इस तरह से हमें एक्चुअल में निकालना चाहिए PQE में, मगर PQE और A dash B dash E कैसे होते हैं बच्चों, समरूप त्रिभुज होते हैं। दोनों के दोनों कैसे होते हैं बच्चों, समरूप त्रिभुज होते हैं। तो ये दोनों के दोनों अगर समरूप त्रिभुज हैं ठीक है, तो हमने इस तरह से निकाल लिया, आ गया दोनों मान। वापस आएंगे बच्चों, कहां से रखेंगे मान हम, समीकरण एक से, समीकरण एक में, एक में अपन मान रखते हैं। चलिएगा, m tan beta, tan beta की जगह में क्या आ गया हमारे पास में, A dash B dash upon B dash E बराबर, ठीक है, tan alpha A dash B dash upon O B dash, ये हमारे पास आ गया बच्चों। इससे हमारे पास मान आएगा A dash A dash A dash B dash A dash B dash तो कैंसिल हो गया, ये आ गया O B dash upon B dash E, O B dash upon क्या आ जाएगा बच्चों, बी डैश ई आ जाएगा, ओ बी डैश अपॉन क्या आ जाएगा हमारे पास, बी डैश ई। अब इस डायग्राम में मैंने आपको दोनों चीजें बताई है। देखो ओ बी डैश फोकस दूरी है अभिदृश्यक की, तो ये m is equal to F O, m is equal to F O, या इधर मैं नीचे नहीं लिखता हूं यार थोड़ा सा, ये इसको अपन इधर लिख लेते हैं बेटा, क्या आ जाएगा ये हमारे पास, ये m is equal to बच्चों F O, m is equal to F O, focus दूरी है, ठीक है, अभिदृश्यक की दाईं ओर है इसलिए पॉजिटिव, यूई माइनस यूई नेत्रिका से वस्तु की दूरी है, बाईं ओर है इसलिए माइनस। हमारे पास फाइनल फार्मूला मिल गया बच्चों, m is equal to, ठीक है, minus F O upon UE. ये होता है आवर्धन क्षमता का व्यंजक, ये होता है आवर्धन क्षमता का व्यंजक। इस तरह से आपको निकालना होगा और चिन्हों का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, बाईं ओर दाईं ओर, ठीक है, जैसे भी आ रहा है कौन सा पॉजिटिव कौन सा निगेटिव, तो ये प्रोसेस करके आप निकाल सकते हैं। अभी बचा हुआ है प्रश्न, अभी अभी इसमें मैं आपको आगे और बताता हूं। देखो दो स्थितियां होती बच्चों, दो स्पेशल केसेस होते हैं। सबसे पहली स्थिति केस वन, केस वन बोलता है कि जब प्रतिबिंब, जब प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने, प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। प्रोसेस देख लो, हमेशा यही चीज करते हैं बच्चों हम। कौन सा सूत्र इस्तेमाल करते हैं, लेंस सूत्र। और लेंस सूत्र किसके लिए बच्चों, नेत्रिका लेंस के लिए, क्योंकि प्रतिबिंब, अंतिम प्रतिबिंब नेत्रिका लेंस से बनता है, तो ये नेत्रिका लेंस के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। लेंस सूत्र one upon F is equal to होता है बच्चों one upon V minus one upon U, ये मेरे पास लेंस सूत्र होता है। One upon F is equal to one upon V minus क्या जाता है वन अपॉन यू। अब नेत्रिका लेंस के लिए तो one upon F E, one upon V, one upon U E. यहां पर आप पुट करना बच्चों, जहां प्रतिबिंब कहां पर बने बोलते हैं स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर, तो प्रतिबिंब की दूरी वी ई को माइनस डी लेंगे। ये डी जो होता है ना, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी जो होती है वो हमेशा माइनस होती है बाईं ओर आने के कारण, ये ऋणात्मक होगी। यहां पर यूई के जगह में भी माइनस यूई पुट कर लेना बच्चों, वस्तु की दूरी है। तो one upon F is equal to one upon V, ये माइनस डी हो गया, माइनस हो गया बच्चों one upon minus U E, क्या हो गया हमारे पास, माइनस यूई हो गया।
Then one upon F E is equal to minus one upon D minus minus plus हो गया बच्चों वन अपॉन यू ई। यहां पर एक काम करना है, डी का गुना कर देना। डी का गुना करने पर आवर्धन क्षमता का फार्मूला अपने दिमाग में रखे रहो ताकि चीजें आपको आसान लगे। डी अपॉन एफ ई ये minus one plus D upon U E, कितना आ गया बच्चों हमारे पास में, डी का गुना करने पर डी अपॉन क्या आ गया हमारे पास में, यू ई आ गया। मगर हमको तो इसकी जरूरत नहीं है यार, हमको तो वन अपॉन यू ई चाहिए। वा, वापस एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हमें डी का गुना करने की जरूरत ही नहीं पड़ रही है, क्यों जबरदस्ती गुना कर दी। हमें वन अपॉन यू ई चाहिए। हमें क्या चाहिए बच्चों, हमें वन अपॉन यू ई। यहां से अगर मैं वन अपॉन यू ई निकाल लेता हूं तो मेरे पास क्या बच जाएगा, one upon F E plus हो जाएगा बच्चों वन अपॉन डी। ठीक है, अब हम आवर्धन क्षमता निकाल सकते हैं, इसलिए m is equal to बच्चों, m is equal to हमारे पास फार्मूला क्या है देख लो, minus F O upon U E है, तो वन अपॉन यू ई का मान रखूंगा तो क्या आ जाएगा, m is equal to minus F O one upon U E की जगह one upon F E plus one upon D, ये मेरे पास आ जाएगा, प्लस वन अपॉन क्या आ जाएगा बच्चों, डी आ जाएगा, ये मेरे पास आ जाएगा, प्लस वन अपॉन क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। तो ये हमारे पास आवर्धन क्षमता जब प्रतिबिंब कहां पर बनता है बच्चों, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। प्रतिबिंब कहां पर बने बच्चों, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। देख लो पूरा प्रोसेस देख लो कैसे कैसे हमने बनाया है। लेंस सूत्र का इस्तेमाल किया, कौन से लेंस के लिए, नेत्रिका लेंस के लिए। V के जगह माइनस डी रखे बच्चों, V के जगह हमने क्या रख दिया, माइनस डी रख दिया ना, V के जगह मैंने माइनस डी रख दिया है, ये चीज याद रखना। और यूई को माइनस यूई ले लिया है, ये चीज याद रखना। अब इसी में दूसरा केस भी होता है बच्चों हमारे पास में, केस टू, ठीक है, दूसरा case, case two, case two में क्या होता है, बोलता है कि जब अंतिम प्रतिबिंब, जब अंतिम प्रतिबिंब कहां पर बने बोलता है बच्चों, अनंत पर बने। जब अंतिम प्रतिबिंब कहां पर बने, अनंत पर बने, तो अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बनेगा तो क्या हो जाएगा बच्चों, वस्तु की दूरी क्या हो जाएगी, ये वस्तु की दूरी जो यूई है, मैंने बताया फोकस पर होता है तब अनंत पर बनता है, तो UE is equal to F E, इसलिए m is equal to minus F O upon F E, ये हमारे पास फॉर्मूला बन जाएगा, m is equal to minus F O upon F E. तो दोनों के दोनों कंडीशंस आपको हमेशा याद होनी चाहिए, हमेशा आपसे बनने चाहिए, तब जाकर एग्जाम्स में बच्चों आपको मार्क्स मिलेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस है, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले प्रश्न है बच्चों बोर्ड के एग्जाम्स में, ये सारे के सारे क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर चौथा प्रश्न है आज का हमारा। हाइगेंस की द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत की सहायता से तरंगों के अपवर्तन की व्याख्या कीजिए तथा स्नेल के नियम का निगमन करो, बोलता है। बेटा ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है। तो चलिए देखते हैं। अब यहां पर देखो मैंने डायग्राम पहले ही लगा दिया है, ठीक है, देखो ध्यान से देखिएगा, थोड़ा सा समय की कमी के कारण से। एक तरंग जो है बच्चों एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है। हमारे पास जो तरंग है वो तरंग का नाम क्या है बच्चों, ए बी है। ये हमारे पास जो तरंग है वो एक माध्यम, ये पहला माध्यम, माध्यम एक से दूसरे माध्यम, माध्यम दो में जा रही है, माध्यम एक से माध्यम दो में। यहां पे पहले माध्यम का अपवर्तनांक मैं चाहूं तो मैं इसको म्यू वन ले सकता हूं, दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक हम म्यू टू ले सकते हैं, ठीक है। ये प्रकाश जो तरंग है वो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है। तरंग का नाम क्या है बच्चों हमारे पास, ए बी है। तो देखो तरंग आई कैसे, ये तरंग आती है इस तरह से, ये तरंग पथ जो तीर का निशान दिखाई दे रहा है ना उस तरह से आती है। सबसे पहले कौन सा सिरा इस तरंग का बच्चों, जो हमारे पास में ये पृष्ठ है जहां से प्रकाश का अपवर्तन हो रहा है उसमें टकराती है ए। और उसके बच्चों मां ध्यान से सुनना ना, बिल्कुल आसान है। ये तरंग जो है ए बी कुछ इस तरह से आएगी और सबसे पहले कौन सा पृष्ठ टकराएगी बच्चों, ए पृष्ठ टकराएगी, और बी जो है वो कुछ देर बाद टकराएगा। तो बी मान के चलते हैं टी समय पश्चात कहां पर पहुंचता है, इस पृष्ठ पर पहुंचता है। प्रकाश का अपवर्तन जेड जेड डैश सतह से हो रहा है। कौन से सतह से हो रहा है, जेड जेड डैश सतह से हो रहा है। प्रकाश का अपवर्तन कहां से कहां से हो रहा है बच्चों, जेड जेड डैश सतह से हो रहा है। तो प्रकाश का अपवर्तन जो है वो जेड जेड डैश सतह से हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जब तरंग आई, ये ए बी कैसे आ रही मालूम है, किधर से आई बच्चों ये ए बी, ये यहां से आ रही है, ये इस तरह से आ रही है ए बी, इस तरह से आई बच्चों। तो सबसे पहले कौन सा सिरा इसका, ये ए सिरा है, ये ए सिरा यहां रहा होगा, बी सिरा यहां आ रहा होगा। तो सबसे पहले कौन सा सिरा इसका टकराया, ए वाला। फिर उसके टी समय पश्चात कौन सा सिरा, बी डैश सिरा टकराया, ठीक है। फिर ए अपवर्तन हो गया बच्चों, ए अपवर्तित होकर कहां पर पहुंच रही, ए डैश पर। तो मान के चलते हैं कि जितना समय बी से बी डैश पहुंचने में लग रहा है उतना ही समय ए से कहां, ए डैश पहुंचने में लग रहा है, समय टी। तो तरंग जो बी से बी डैश गई वो इस माध्यम में मान के चलते हैं we one वेग से चली, और जो तरंग ए से ए डैश गई बच्चों वो इस माध्यम में मान के चलते हैं कौन से वेग से चली, we to वेग से चली। तो यहां पर हम सबसे पहले ये दोनों डिस्टेंस निकाल लेते हैं, दोनों दूरियां निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे, देखो हमारे पास एक फार्मूला है बच्चों, चाल बराबर चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय, चाल बराबर दूरी बटा समय। देन दूरी बराबर बच्चों क्या हो जाएगा हमारे पास में, चाल गुना समय। दूरी बराबर क्या हो जाएगा बच्चों हमारे पास में, चाल गुना समय हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा। तो मैं दो दूरियां निकालना चाहता हूं यहां, दूरी बी बी डैश कितने चाल से चल रही है, पहले माध्यम में प्रकाश की चाल we one, समय कितना लग रहा है मान के चले टी। दूसरा बच्चों ए ए डैश, दूसरे माध्यम में चाल बदल गई we to, समय उतना ही लिए हमने टी, तो B B dash is equal to V one T और A dash is equal to क्या आ गया बच्चों we to T. ठीक है, ये आ गया। अब इस डायग्राम में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपतित किरण और ये आपतन बिंदु पर खींचा गया लंब जिसे हम अभिलंब कहते हैं बच्चों, ये वाला कोण बन रहा है वो आपतन कोण आई बन रहा है। तो ये कोण आपतन कोण आई रहेगा बच्चों, तो ये बचा हुआ कोण, ठीक है, लंबवत ही आपतित होती है, तो बचा हुआ कोण क्या हो जाएगा 90 माइनस आई हो जाएगा। बचा हुआ कोण कितना हो जाएगा बच्चों हमारे पास में 90 माइनस आई हो जाएगा। तो ये कोण आई है, बचा हुआ कोण 90 माइनस आई, तो इधर जो कोण बना बच्चों ये भी तो लंब है ना, यहां से यहां तक ये भी तो लंब है, तो ये कोण भी कितना हो जाएगा बच्चों आई। उसी तरह से ये अपवर्तन कोण आर, तो ये बचा हुआ कोण कितना हो जाता है बच्चों हमारे पास में 90 माइनस are हो जाता है। ये बचा हुआ कोण कितना हो जाता है हमारे पास में 90 माइनस are हो जाएगा। ठीक है, ये बचा हुआ कोण कितना हो जाएगा बच्चों मेरे पास में 90 माइनस are हो जाएगा। तो ये कोण बचा वो कितना हो गया आर। ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपतन कोण अपवर्तन कोण। अब हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले बच्चों त्रिभुज, कौन सा त्रिभुज, ए बी बी डैश, त्रिभुज ए बी, त्रिभुज ए बी बी डैश में, त्रिभुज ए बी बी डैश में हम यहां पर कैलकुलेट करेंगे बच्चों साइन आई, इसमें साइन आई है, लंब बटा कर्ण, लंब क्या हो गया मेरे पास बी बी डैश और कर्ण क्या हो गया बच्चों मेरे पास में ए बी डैश। ये ध्यान से देखिएगा भाई, sine I is equal to B B dash मैंने निकाल के रखा है V one T upon A B dash को कुछ नहीं करना, ये ए बी डैश ही हो जाएगा, ठीक है। ये फिर एक और त्रिभुज नीचे में ए ए डैश बी डैश में, यहां पर आप निकाल लेना बच्चों साइन are, क्या निकाल लेना साइन are. Sine are क्या आ जाएगा, लंब यहां पर है ए डैश और कर्ण फिर से एक बार बच्चों ए बी डैश, यहां पर आपको साइन are का मान मिल जाएगा बच्चों ए डैश एक बार फिर से we to T और ये हो जाएगा A B dash. Sine I और साइन are अगर आपको मिल गया तो आप यहां निकाल लेना sine I upon sine R, sine I upon sine R. Sine I बच्चों V one T upon A B dash, sine R बच्चों V two T upon A B dash, A B dash A B dash फिर से कैंसल, हमारे पास फाइनली बच गया बच्चों sine I upon sine R, sine I upon क्या बच गया बच्चों साइन आर, और ये आ गया मेरे पास V one upon V two, V one upon क्या आ गया बच्चों हमारे पास वी टू, टी टी भी कैंसिल हो जाएगा, V one upon V two मिल जाएगा। इसको आप एक क्वेश्चन मान के रखना, ठीक है, समीकरण नंबर एक ये हो गया। अब मैंने बताया था पहले माध्यम में अपवर्तनांक म्यू वन है बच्चों, तो म्यू वन, म्यू वन आपको मालूम है, अपवर्तनांक के लिए हमने वेग के पदों में परिभाषा देखा था। तो ये क्या होता है, वायु निर्वात में प्रकाश की चाल बटा माध्यम में प्रकाश की चाल, तो mu one is equal to C upon V one हो जाएगा। और दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल mu two is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, सी अपॉन क्या हो जाएगा वी टू. ये भी वायु निर्वात में प्रकाश की चाल बटा माध्यम में प्रकाश की चाल, पहले माध्यम में प्रकाश की चाल we one थी, दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल we to, तो ये मेरे पास म्यू वन म्यू टू का मान मिल जाएगा। इसलिए मैं mu two upon mu one calculate करता हूं, तो mu two C upon V two upon C upon क्या हो जाएगा बच्चों V one, C C cancel, C C क्या हो जाएगा बच्चों कैंसल हो जाएगा। यहां से mu two upon mu one is equal to मुझे मिल रहा है बच्चों V one upon V two, V one upon V two. समीकरण नंबर क्या बन गया बच्चों दो, समीकरण नंबर क्या बन गया बच्चों दो बन गया। अब यहां पर देखो समीकरण एक और दो से एक पक्ष बराबर देख रहे हैं, समीकरण एक और कहां से बच्चों समीकरण नंबर दो से, एक और समीकरण नंबर दो से क्या आ जाएगा हमारे पास में, sine I upon sine R, sine I upon क्या आ गया बच्चों साइन आर, और ये मेरे पास फार्मूला बना sine I upon sine R. ध्यान से देखिए sine I upon sine R क्या बन रहा है, mu two upon mu one, mu two upon mu one. इसी को हम क्या कहते हैं बच्चों, हम म्यू कहते हैं। तो म्यू इज इक्वल टू क्या आ गया sine I upon sine R, sine I upon sine R. यही स्नेल का नियम है, प्रूव हो गया। स्नेल का नियम ही प्रूव करने बोलता है बच्चों, और ये प्रूव हो जाता है mu is equal to sine I upon sine R. ये स्नेल का नियम होता है। ये क्या होता है बच्चों, स्नेल का नियम होता है। इस तरह से आप प्रूव कर सकते हो। बिल्कुल मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया, जैसे मैंने सिखाया उसी तरह से करना। ये क्वेश्चन भी आप आसानी के साथ बना सकते हो। अब आज का मैं अंतिम प्रश्न जो पांचवा प्रश्न है बच्चों उसकी ओर बढ़ रहा हूं। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। द्रव्य तरंगे क्या है, द्रव्य तरंगों की तरंग दैर्ध्य का सूत्र लिखिए। डी ब्रॉगली के लिए तरंग दैर्ध्य का सूत्र, डी ब्रॉगली तरंग, द्रव्य तरंग आप लिख सकते हैं। मुख्य चीज होती है बच्चों द्रव्य तरंग का सूत्र। देखो हमने पढ़ा है फोटॉन की ऊर्जा E is equal to बच्चों एच न्यू होती है, ये हमारा इक्वेशन नंबर वन बनाएगा।
और आइंस्टीन का जो द्रव्यमान ऊर्जा तुल्यता संबंध है बेटो, वो E is equal to M C square बनाएगा, समीकरण नंबर दो। आप समीकरण नंबर एक और दो से अगर देखें, एक एक पक्ष आपको बराबर दिखाई दे रहा है तो दूसरे पक्ष को भी बराबर कर सकते हैं समीकरण एक और कहां से बच्चों, समीकरण नंबर दो से। तो यहां पर h nu is equal to बच्चों एम सी का स्क्वायर मेरे पास फार्मूला बन जाता है। एच न्यू को मैं लिख सकता हूं बच्चों सी अपॉन लैम्डा और ये बना एम सी का स्क्वायर, ठीक है, न्यू के जगह में C upon lambda, C C cancel हो जाएगा, h upon lambda is equal to M C और then lambda is equal to बच्चों एच अपॉन एम सी। यही तो फार्मूला होता है। कितना आसान है। E is equal to h nu equation one, E is equal to M C square equation two, समीकरण एक और दो से h nu is equal to M C square, ठीक है। न्यू इज इक्वल टू होता है बच्चों, न्यू इज इक्वल टू यहां पर लिख लेना, जबकि न्यू इज इक्वल टू बच्चों C upon lambda, h nu बराबर M C square, H C upon lambda, ये हमारे पास आ जाएगा, ठीक है, न्यू की जगह रख देंगे तो। इसी को हम पी कहते हैं, फोटॉन का संवेग होता है, पी फोटॉन का संवेग एम सी होता है, जबकि ये हमारे पास आता है। इसलिए बच्चों lambda is equal to H upon P, lambda is equal to H upon P, ये हमारे पास फार्मूला तैयार हो गया। लैम्डा इज इक्वल टू बच्चों एच अपॉन पी, ये हमारे पास फार्मूला तैयार हो गया। तो ये आज के हमारे पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे बच्चों, जो मैंने आपको समझाया। Book 2 के बहुत ही इंपॉर्टेंट डेरिवेशन अक्सर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ये सारे क्वेश्चंस आप बहुत अच्छे से करना, और इसी तरह की और भी क्लासेस के लिए और भी वीडियोस के लिए बच्चों आप बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी के लिए आप चैनल जरूर सब्सक्राइब करना, शेयर करना। ओके, मिलते हैं बच्चों कल एक नए लाइव सेशन के साथ। आज के लिए बस इतना ही, और क्लास की PDF के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, लिंक मिलेगा इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ओके, आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.